बोलो क्या बात है? I love you यार, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ प्यार? किस रिस्ते से? ना आप मेरे भाई हो, ना चाचा हो, ना मामा हो, आखिर आप किस रिस्ते से प्यार करते हो? अपना आशिक ही समझ लो आशिक? पर हम तो यहाँ पढ़ने आये हैं इसे क्या फर्क पढ़ता है? पढ़ाई के समय पढ़ाई और बागी के समय प्यार? क्या हमारा समाच इसकी इजाज़त देगा? क्या मेरे माबाप को जब इस प्यार का पता चलेगा, तो उन्हें दुख नहीं होगा? कहीं हमारा समाज साधी से पहले किया गया प्यार को पाप तो नहीं कहेगा समाज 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 तुम्हारे घर को खाना देता है क्या नहीं ना तो फिर समाज से क्या लेना देना आपकी कोई बेहन है हाँ है दोनों कोलिज में पड़ती है कल दोनों को बोलना कि अपना अपना आशिक धूंडे और खूब प्यार करें तेरी ये मजाल तु मेरे बेहनों के बारे में क्यूं फट गया प्यार का नसा क्या मैं किसी की बेहन नहीं हूं क्या तेरी बेहन आसमान से उत्री है नहीं वो भी मेरे जैसे किसी मा की गर्व से जन बना देती है उसे बलतकारी और दुसकरमी बना देती है कर्म करो भईया माबाप ने पढ़ने भेजा है पढ़ो यही कर्म है माबाप के सपनों को साकार करो इससे बढ़कर कोई प्यार नहीं है एक माबाप अपने बाल बच्चों के पालन पोसन में ही अपने सारी जिंदगी बिता देते हैं तो क्या जवान होकर हम उनको बेज़त करें जिसने अपना खून पिला कर पाला क्या उनकी भावनाओं का खून करते जिस भाई ने जिन हाथों से गोद में खिलाया क्या उन हाथों को कारते, क्या यही प्यार है, अगर यह प्यार है, तो पाप क्या है, क्या माबाप का हमारे जीवन पर कोई अधिकार ने, सादी से पहले प्यार जिसने भी किया, उसे दो रास्ते मिलेंगे, पहला, प्यार और पढ़ाई एक साथ हो नहीं सकता, कॉलिज में आ आप जूट बोलोगी, और जूट बोलना पाप है, तो फिर यह सोचो कि आप प्यार कर रही हो या पाप, तीसरा, अगर माबाप को आपका प्रेमी पसंद नहीं है, तो प्रेमी को छोड़ोगी नहीं, और माबाप को छोड़ना आसान नहीं है, अगर माबाप को छोड़ती ह तो पहले सोचो अगर आपके प्रेमी का साल दो साल का प्यार प्यार है तो आपके माबाप ने जो आपके लिए 18-19 साल तक किया क्या वो पाप था आपने जिस गर्व से जन लिया उस गर्व की अगर आप इज्जित नहीं कर सकती तो उससे बदनाम करने कभी आपको कोई हक नह आप प्यार में थोरी भी नादानी की और गर्व धारन कर लिया तो जिन्दिगी नर्ग से भी बत्तर हो जाएंगी आप उस बच्चे को जन दे नहीं सकती और गर्व को नस्ट करना वाप से बगदा इस लिए है दीदी है बहन इस जिंदिगी में कुछ नहीं है कर्म प्रध कर जज या वकिल से कन्यादन क्यूं करा है मैंने इस गाने में लड़की जाती पर जोड़ दिया है क्योंकि मैं एक लड़की हूं और जानती हूं कि एक लड़की का मन अगर पवित्र है तो कोई माई का लाल उसे छुना तो दूर नजर उठा कर देखेगा तो उसकी आखे जल यहींग है कि अरणी आटिया हूं कि आटिए में नगर जाएवागी जला कर देखेगा तो आटिया दूर जला दूर जला दूर से कहां जाती है।